नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। पर्यटन मंत्रालय ने संधारणीय अवसंरचना निर्माण के लिए स्वदेश दर्शन योजना में संशोधन किया। भारत के पास जल्द ही तीनों सेनाओं की संयुक्त थिएटर कमान होगी। विद्युत मंत्रालय ने राज्यों से बिजली संयंत्रों में बायोमास को फायरिंग की योजना तैयार करने को कहा। रूस यूक्रेन समझौते से वैश्विक खाद्य संकट कम हो सकता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स को अंतर्राष्ट्रीय चिंता वाला लोक स्वास्थ्य आपात घोषित किया। पाकिस्तान और चीन ने चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे में शामिल होने में रुचि रखने वाले देशों का स्वागत किया। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहली खबर पेपर वन के टॉपिक पर्यटन से जुड़ी हुई है। पर्यटन मंत्रालय ने संधारणीय अवसंरचना निर्माण के लिए स्वदेश दर्शन योजना में संशोधन किया। पर्यटन मंत्रालय ने अपनी स्वदेश दर्शन योजना को स्वदेश दर्शन 2.0 के रूप में नया स्वरूप प्रदान किया है। स्वदेश दर्शन 2.0 एक समग्र मिशन के रूप में भारत में संधारणीय और जिम्मेदार पर्यटन स्थलों को विकसित करेगा। स्वदेश दर्शन योजना वर्ष 2014 में एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना के रूप में शुरू की गई थी। ये योजना थीम आधारित पर्यटन सर्किट जैसे कि बौद्ध सर्किट, कोस्टल सर्किट आदि के एकीकृत विकास के लिए शुरू की गई थी। इस योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय पर्यटन सर्किट की अवसंरचना के विकास के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान करता है। स्वदेश दर्शन योजना और skill India, make in India आदि जैसी अन्य योजनाओं के बीच समन्वय स्थापित किया गया है। स्वदेश दर्शन योजना का उद्देश्य पर्यटन क्षेत्र में रोजगार पैदा करना और इसे आर्थिक विकास के एक प्रमुख इंजन के रूप में स्थापित करना है। स्वदेश दर्शन 2.0 की मुख्य विशेषताएं हैं पर्यटन के सामान्य और थीम आधारित विकास के लिए मानदंडों और मानकों का विकास करना। इसके अंतर्गत प्रमुख थीम है संस्कृति और विरासत आधारित पर्यटन, साहसिक गतिविधि आधारित पर्यटन आदि। इसके अलावा पर्यावरणीय, सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक संधारणीयता सहित सतत पर्यटन के सिद्धांतों को अपनाना भी इसका उद्देश्य है। घरेलू पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए टीयर टू और टीयर थ्री गंतव्यों का विकास करना। राज्य सरकार स्वदेश दर्शन 2.0 के तहत परियोजनाओं के लिए कार्यान्वयन एजेंसी को नामित करेगी, साथ ही इस संबंध में पर्यटन मंत्रालय को सूचित करेगी। स्वदेश दर्शन 2.0 केंद्र द्वारा 100% वित्त पोषित योजना है। योजना के दिशा निर्देशों के अनुसार ही निधियां स्वीकृत की जाएंगी और कार्यान्वयन एजेंसी को जारी की जाएंगी। भारत में पर्यटन क्षेत्र वर्ष 2020 में इसने भारत के सकल घरेलू उत्पाद में 121.9 बिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया था। साथ ही इसने उनतालीस मिलियन रोजगार के अवसर पैदा किए थे। पर्यटन क्षेत्र में अन्य कई पहलों की भी शुरुआत की गई है, जैसे कि नमस्ते भारत, अतुल्य भारत, तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक विकास और विरासत संवर्धन अभियान यानी कि प्रसाद योजना।
अगली खबर रक्षा क्षेत्र से जुड़ी हुई है। भारत के पास जल्द ही तीनों सेनाओं की संयुक्त थिएटर कमान होगी। करगिल विजय दिवस समारोह के दौरान देश में तीनों सेनाओं की संयुक्त थिएटर कमान की स्थापना के प्रस्ताव पर विचार किया गया। इसकी अनुशंसा डीबी शेकटकर समिति, कारगिल समीक्षा समिति और नरेश चंद्र समिति ने भी की थी। संयुक्त थिएटर कमान के तहत थल सेना, नौसेना और वायुसेना के संसाधनों और विमान परिसंपत्तियों को एक ही थिएटर कमांड के अधीन लाया जाएगा। इसका उद्देश्य आज के हाईटेक युद्ध की जरूरतों को पूरा करने के लिए संसाधनों की कुशल उपलब्धता सुनिश्चित करना है। भारत के पास वर्तमान में 19 सैन्य कमान हैं। इनमें से 17 तीनों सेनाओं की सेवा आधारित कमान है और अन्य दो कमान हैं परमाणु हथियारों की देखभाल के लिए एक सामरिक बल कमान यानी एसएफसी और अंडमान तथा निकोबार में एक त्रिसेवा कमान। थिएटर कमान का उद्देश्य सभी सत्रह अलग अलग कमानों को या चार या पाँच एकीकृत या फिर थिएटर कमान के तहत लाना है। संयुक्त थिएटर कमान का महत्व इसलिए भी है क्योंकि ये बेहतर योजना बनाने और प्रभावी सैन्य प्रतिक्रिया देने में सहायक होगी। इसके अलावा इससे सैन्य अभियानों और रखरखाव की लागत कम करने में भी सहायता मिलेगी। संयुक्त कमान के प्रमुख का अधिक विविध संसाधनों पर नियंत्रण होता है। खतरे की स्थिति के अनुसार वो इन संसाधनों का बेहतर तरीके से उपयोग कर सकता है। सैन्य एकीकरण बढ़ाने के लिए कुछ अन्य कदम भी उठाए गए हैं, जैसे कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का पद सृजित किया गया है, नौकरशाही के स्तर पर एकीकृत रक्षा स्टाफ बनाया गया है। इसके अलावा कारगिल विजय दिवस के बारे में बात करें तो 26 जुलाई 1999 को भारतीय सेना ने कारगिल में उन सभी भारतीय चौकियों पर फिर से नियंत्रण स्थापित कर लिया था, जिन पर पाकिस्तान की सेना ने कब्जा कर लिया था। इसी विजय के उपलक्ष्य में कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। विद्युत मंत्रालय ने राज्यों से बिजली संयंत्रों में बायोमास को फायरिंग की योजना तैयार करने को कहा है। इस योजना का उद्देश्य ताप विद्युत संयंत्रों में को फायरिंग यानी कि सह दहन के लिए बायोमास का उपयोग सुनिश्चित करने के लिए एक समयबद्ध योजना तैयार करना है। मंत्रालय ने खरीफ फसल के मौसम से पहले ये योजना तैयार करने के लिए कहा है। इससे पराली जलाने की गतिविधियों को नियंत्रित किया जा सकेगा और वायु प्रदूषण को कम करने में भी मदद मिलेगी। इससे पहले अक्टूबर 2021 में सरकार ने कृषि अपशिष्ट आधारित बायोमास के उपयोग के लिए नीति जारी की थी। इसके तहत सभी ताप विद्युत संयंत्रों में कोयले के साथ 5 से 7 प्रतिशत बायोमास को फायरिंग अनिवार्य कर दी गई थी। विद्युत मंत्रालय ने ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास का उपयोग करने के लिए वर्ष 2021 में समर्थ मिशन भी शुरू किया था। यहाँ समर्थ मिशन से मतलब है ताप विद्युत संयंत्रों में कृषि अवशेषों के उपयोग पर संधारणीय कृषि मिशन। बायोमास को फायरिंग का मतलब है कोयले से संचालित बिजली संयंत्रों में कोयले के साथ साथ बायोमास का भी दहन। को फायरिंग के कई प्रकार हैं, जैसे प्रत्यक्ष को फायरिंग, इसमें बायोमास और कोयले को भी एक ही भट्टी में जलाया जाता है। अप्रत्यक्ष को फायरिंग के तहत एक बायोमास गैसीफायर का उपयोग करके ठोस बायोमास को स्वच्छ ईंधन गैस में बदल दिया जाता है। समानांतर को फायरिंग के तहत पारंपरिक बॉयलर के अलावा पूरी तरह से अलग एक बायोमास बॉयलर स्थापित किया जाता है। बायोमास को फायरिंग का महत्व इसलिए भी है क्योंकि ये ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करता है।
ये किसानों के लिए अतिरिक्त आय सुनिश्चित करता है। इसे मौजूदा कोयला आधारित बिजली संयंत्रों को जल्दी और कम लागत में रेट्रोफिट किया जा सकता है। बायोमास को फायरिंग कोयला संयंत्रों के मौजूदा नेटवर्क का ही उपयोग करता है। यहाँ समर्थ योजना का हमने जिक्र किया था। इसका फुल फॉर्म है sustainable agrarian mission on use of agro residue in TPPs. और अगली खबर खाद्य एवं पोषण से संबंधित है। रूस और यूक्रेन समझौते से वैश्विक खाद्य संकट कम हो सकता है। हाल ही में रूस और यूक्रेन ने काला सागर के बंदरगाहों से अनाज के निर्यात को फिर से शुरू करने पर सहमति व्यक्त की है। इन बंदरगाहों में शामिल हैं ओडेसा, चेर्नोमोर्स्क और यूजनी। ये सहमति संयुक्त राष्ट्र संघ और तुर्की के बीच हुए एक समझौते का हिस्सा है। ये समझौता जहाजों की सुरक्षित आवाजाही के लिए प्रावधान करता है। इस समझौते का महत्व है वैश्विक खाद्य संकट को कम करना। इसमें रूस के आक्रमण की वजह से काला सागर के बंदरगाहों पर लगभग 22 मिलियन टन अनाज और सूरजमुखी तेल जैसी आवश्यक वस्तुएं फंसी हुई हैं। इस समझौते के बाद यूक्रेन इन वस्तुओं का निर्यात कर सकेगा। समझौते के बाद रूस उर्वरकों का निर्यात कर सकेगा। इससे विश्व में फसलों की उच्च पैदावार सुनिश्चित होगी और खाद्यान्न की कीमतों को कम करने में मदद मिलेगी। विश्व के कुल उर्वरक उत्पादन में रूस का तेरह प्रतिशत हिस्सा है। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने में रूस और यूक्रेन का काफी महत्व भी है। विश्व में एक चौथाई से अधिक गेहूं की आपूर्ति इन्हीं दोनों देशों द्वारा की जाती है। आपको बता दें कि रूस संपूर्ण आपूर्ति का बीस प्रतिशत और यूक्रेन आठ प्रतिशत योगदान करता है। यूक्रेन दुनिया का चौथा सबसे बड़ा मक्का निर्यातक देश है। वैश्विक मक्का निर्यात में उसकी हिस्सेदारी सोलह प्रतिशत है। यूक्रेन सूरजमुखी के तेल का दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक है। काला सागर बॉस्फोरस के माध्यम से मारमरा सागर, डार्डानेल जलसंधि के माध्यम से एजियन सागर और केर्च जलडमरू मध्य के माध्यम से अजोव सागर से जुड़ा हुआ है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकीपॉक्स को अंतर्राष्ट्रीय चिंता वाला लोक स्वास्थ्य आपात घोषित किया। मंकीपॉक्स संक्रमण WHO के अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य विनिमय यानी आईएचआर 2005 के तहत अंतर्राष्ट्रीय चिंता वाले लोक स्वास्थ्य आपात की शर्तों को पूरा करता है। आईएचआर के अनुसार किसी बीमारी के प्रकोप को पीएचईआईसी तभी घोषित किया जाता है यदि वो इन शर्तों को पूरा करता है, जैसे कि वो सामान्य या फिर अप्रत्याशित है या फिर इसका संक्रमण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैल सकता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कदम उठाने की तत्काल आवश्यकता है और एक बार जब ये प्रकोप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैल जाता है तो इसे महामारी घोषित कर दिया जाता है। पीएचईआईसी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी की जाने वाली उच्चतम स्तर की चेतावनी है। इसकी घोषणा के बाद टीकों और उपचार को साझा करने पर सहयोग करने के लिए धन आवंटन और वैश्विक प्रयास शुरू कर दिए जाते हैं। इस वर्ष अब तक 60 से अधिक देशों में मंकी पॉक्स के 15,000 मामले सामने आ चुके हैं। मंकी पॉक्स एक वायरल रोग है। ये संक्रमित व्यक्ति के निकट संपर्क में आने से फैलता है। संक्रमित व्यक्ति में फ्लू जैसे लक्षण दिखाई देते हैं और त्वचा पर मवाद से भरे घाव बन जाते हैं। अफ्रीका के बाहर मंकी पॉक्स का वर्तमान संक्रमण पिछले संक्रमण से बिल्कुल अलग है। वर्तमान में एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में निरंतर संक्रमण देखा जा रहा है। अफ्रीका के बाहर वर्तमान संक्रमण के मामले मुख्य रूप से पुरुषों के साथ लैंगिक संबंध रखने वाले पुरुषों में ही देखे जा रहे हैं। अफ्रीका में ये स्थानिक रोग है।
अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य विनियम यानी आईएचआर 2005 की बात करें तो ये एक बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय कानूनी समझौता है। इस समझौते में WHO के सभी सदस्य देशों सहित दुनिया भर के एक सौ छियानवे देश शामिल हैं। और आइए अब आपको बताते हैं एंडेमिक, एपिडेमिक और पेंडेमिक में क्या अंतर है। एंडेमिक रोग एक आबादी या क्षेत्र विशेष में निम्न संक्रमण के साथ निरंतर मौजूद रहता है। एपिडेमिक बड़ी आबादी में संक्रमण के साथ रोगियों की संख्या अचानक बढ़ जाती है। वहीं पेंडेमिक रोग की स्थिति में विश्व के कई देशों और महाद्वीपों में संक्रमित व्यक्तियों की संख्या में अचानक वृद्धि हो जाती है। तो आई होप कि अब आप इनके बीच अंतर समझ चुके होंगे। एंडेमिक यानी कि छोटे स्तर पर, एपिडेमिक यानी कि बड़ी आबादी में लेकिन रोगियों की संख्या अचानक से बढ़ जाती है, और पेंडेमिक रोग यानी कि वैश्विक स्तर पर इसका प्रसार हो चुका है। पाकिस्तान और चीन ने चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे में शामिल होने में रुचि रखने वाले देशों का स्वागत किया है। CPEC belt and road initiative की 60 बिलियन अमेरिकी डॉलर की एक प्रमुख परियोजना है। ये योजना वर्ष 2013 में शुरू की गई थी। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का लक्ष्य एक आधुनिक सिल्क रूट का निर्माण करके इसी नाम के ऐतिहासिक व्यापार सड़क नेटवर्क को पुनर्जीवित करना है। ये सड़क नेटवर्क चीन को दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य पूर्व, अफ्रीका और यूरोप से जोड़ेगा। सीपीईसी अरब सागर में पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह को उत्तर पश्चिमी चीन के शिनजियांग उइगर स्वायत्त क्षेत्र में स्थित काशगर से जोड़ता है। ये परियोजना फिलहाल कई संकटों का सामना कर रही है। साथ ही सीपीईसी के क्रियान्वयन में कई कारणों से अत्यधिक देरी भी हो सकती है और इन कारणों में सबसे पहला कारण है वित्तीय संकट। आपको बता दें कि पाकिस्तान इन दिनों घरेलू वित्तीय संकट का सामना कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ चीन रियल एस्टेट संकट का सामना कर रहा है और बैंकों में पैसा जमा करने वालों का विरोध भी देखा जा रहा है। इस परियोजना का वित्त पोषण शुरू से ही अपारदर्शी रहा है, यानी कि इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं रही है। इसे आर्थिक ऋण जाल में फंसाने और चीन की चेकबुक कूटनीति का एक बेहतरीन उदाहरण करार दिया गया है। अब यहाँ पर ये चेकबुक कूटनीति क्या है, इसे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसके अलावा दूसरा कारण है सुरक्षा के समक्ष खतरा। सीपीईसी का एक बड़ा हिस्सा बलूचिस्तान से होकर गुजरता है और वहां के लोग पाकिस्तान सरकार के खिलाफ हैं और सीपीईसी परियोजना की अवसंरचनाओं पर अक्सर हमला करते रहते हैं। इसके अलावा सीपीईसी पाक अधिकृत कश्मीर यानी पीओके से होकर गुजरता है, इसलिए भारत शुरू से ही सीपीईसी परियोजना का विरोध करता आया है, क्योंकि भारत का ये मानना है कि ये परियोजना भारतीय संप्रभुता का उल्लंघन करती है, क्योंकि पीओके भारत का अभिन्न अंग है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। भारतीय ध्वज संहिता 2002। हाल ही में भारतीय ध्वज संहिता में संशोधन किया गया है। इसके तहत राष्ट्रीय ध्वज को अब दिन के साथ साथ रात में भी फहराया जा सकता है। साथ ही ध्वज को खुले में या फिर किसी आम नागरिक के घर पर भी फहराया जा सकता है, जबकि इससे पहले तिरंगे को किसी भी मौसम में केवल सूर्योदय से सूर्यास्त तक ही फहराया जा सकता था। ये संहिता राष्ट्रीय ध्वज के प्रदर्शन को नियंत्रित करने वाले सभी कानूनों, प्रथाओं, सम्मेलनों, निर्देशों और दिशा निर्देशों का संकलन है। ये संहिता निजी, सार्वजनिक और सरकारी संस्थानों द्वारा राष्ट्रीय ध्वज के प्रदर्शन को नियंत्रित करती है।
Bharat Japan maritime partnership exercise MPX. हाल ही में अंडमान सागर में Japan maritime self defence force और भारतीय नौसेना के बीच एक मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज यानी एमपीएक्स का सफल आयोजन किया गया। इस अभ्यास का उद्देश्य अंतः क्रियाशीलता में वृद्धि करना, नाविक कला को सुव्यवस्थित करना और संचार प्रक्रिया को बेहतर बनाना है। अपशिष्ट जल निगरानी। अपशिष्ट जल में अधिकतर रोगजनक जैसे बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ आदि होते हैं। ये सीवेज के वातावरण में कई दिनों तक उपस्थित रहते हैं और इस तरह से अपशिष्ट जल इनकी उपस्थिति पर निगरानी रखने के लिए एक उत्कृष्ट साधन के रूप में कार्य करता है। ये काफी किफायती साधन है और भारत जैसे विकासशील देशों के लिए रियल टाइम डेटा प्रदान करता है। और इसका कारण ये है कि ये भारत जैसे देशों में प्रत्येक नागरिक की स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच नहीं है। इस तरह की निगरानी ने वर्ष 2012 में भारत से पोलियो वायरस के उन्मूलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये dengue, avian influenza, influenza, hepatitis, हैजा आदि जैसे बहु रोगजनकों का पता लगाने के लिए एक पूर्व चेतावनी प्रणाली के रूप में भी कार्य करता है। साथ ही ये मानव तथा पशु स्वास्थ्य के समक्ष जोखिम का पूर्वानुमान लगाने के लिए साक्ष्य आधारित दृष्टिकोण भी प्रदान करता है। हैजा। भारत और ब्रिटेन के शोधकर्ताओं ने हैजा के लिए जिम्मेदार जीनोम ओ वन थर्टी नाइन का अध्ययन किया है। हैजा एक गंभीर अतिसारीय संक्रमण रोग है। ये रोग वाइब्रियो कॉलेराए नामक बैक्टीरिया से दूषित भोजन या जल के सेवन के कारण होता है। हैजा का लक्षण है पेट में दर्द, उल्टी, बुखार और गंभीर निर्जलीकरण यानी डिहाइड्रेशन के साथ तेज दस्त होना। समय पर इसका इलाज न किया जाए तो रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। इसकी रोकथाम के लिए निगरानी, सुरक्षित जल, साफ सफाई और स्वच्छता तथा सामाजिक लामबंदी और हैजा के ओरल टीके से इसका बचाव किया जा सकता है। हिम तेंदुआ। भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण के एक अध्ययन के अनुसार हिम तेंदुआ अपनी शाकाहारी शिकार प्रजातियों जैसे कि साइबेरियन आइबेक्स और नीली भेड़ की आबादी को नियंत्रित करता है। इसलिए हिम तेंदुआ की लंबे समय तक अनुपस्थिति वनस्पति आच्छादन की कमी का कारण बन सकती है। हिम तेंदुआ भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में शामिल प्रजाति है। आईयूसीएन की लाल सूची में ये वल्नरेबल की स्थिति में है। हिम तेंदुआ लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम सहित मध्य एशिया के पहाड़ी भूभाग तक विस्तृत है। हालांकि इसे प्राकृतिक शिकार प्रजातियों के नुकसान से संकट है। इसके अलावा मानव वन्य जीव संघर्ष तथा इसके फर और हड्डियों के अवैध व्यापार के लिए इसका शिकार किया जाता है। वेंटियन। हाल ही में चीन ने अपने स्थायी अंतरिक्ष स्टेशन तियोगोंग के लिए तीन मॉड्यूल में से दूसरा लॉन्च किया है। ये स्टेशन वर्ष 2022 के अंत तक पूरा हो जाएगा। इसे वेंटियन नाम दिया गया है। ये अंतरिक्ष स्टेशन पर चालक दल के रोटेशन के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों के लिए अल्पकालिक निवास क्वार्टर के रूप में कार्य करेगा। इसे केवल तीन अंतरिक्ष यात्रियों के दीर्घकालिक आवास के लिए बनाया गया है। वर्ष 2021 में चीन ने तियानहे मॉड्यूल लॉन्च किया था, जो मुख्य लिविंग क्वार्टर है।
खादी। कच्चे माल की कीमतों में भारी बढ़ोतरी के कारण खादी वस्त्र को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग अधिनियम 1956 के अनुसार खादी का अर्थ है भारत में हाथ से कते हुए सूती, रेशमी या ऊनी धागे अथवा किन्हीं दो या सभी धागों के मिश्रण से हथकरघे पर बुना हुआ वस्त्र। खादी के वस्त्र की कताई और बुनाई हाथ से ही की जाती है। खादी मार्क विनियम 2013 के तहत केवीआईसी संस्थानों या लोगों को खादी मार्क टैग और लेबल जारी करता है। इसके माध्यम से खादी और खादी के उत्पादों को बेचने और उनका व्यापार या उत्पादन करने की अनुमति प्रदान की जाती है। मोढेरा का सूर्य मंदिर। सरकार अहमदाबाद रेलवे स्टेशन को मोढेरा के सूर्य मंदिर की थीम पर विकसित करने की योजना बना रही है। मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात के मोढेरा गांव में पुष्पावती नदी के तट पर स्थित है। ग्यारहवीं शताब्दी में चालुक्य वंश के राजा भीम प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था। ये मंदिर सूर्यदेव को समर्पित है। ये यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल है। इसे इस प्रकार से डिजाइन किया गया है कि प्रत्येक विषुव के दौरान उदय होते सूर्य की पहली किरण सूर्यदेव के सिर पर रखे हीरे पर पड़े। इसके अलावा अन्य सूर्य मंदिर हैं उत्तराखंड का कटारमल सूर्य मंदिर, असम का सूर्य पहाड़ मंदिर, बिहार का दक्षिणार्क सूर्य मंदिर और तमिलनाडु का सूर्यानर कोइल मंदिर। और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। जापान। हाल ही में जापान के पश्चिमी द्वीप क्यूशु में स्थित सकुरा जिमा नामक एक ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है। जापान की राजधानी टोक्यो है। आपको बता दें कि जापान को उगते सूरज की भूमि के रूप में भी जाना जाता है। ये एक द्वीपीय राष्ट्र है। इसमें उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में 4000 से अधिक द्वीप हैं। जापान की नदियां हैं जापान सागर, ओखोत्स्क सागर और पूर्वी चीन सागर। इसके चार प्रमुख द्वीप हैं होन्शु, होक्काइडो, क्यूशु और शिकोकू, जो कि आकार के अनुसार व्यवस्थित हैं। माउंट फूजी या फूजी सान एक ज्वालामुखी है। ये जापान का सबसे ऊंचा पर्वत भी है। अगला महत्वपूर्ण स्थल है तंजानिया। आईआईटी मद्रास तंजानिया में अपना कैंपस स्थापित करने के लिए विचार विमर्श कर रहा है। आपको बता दें कि तंजानिया पूर्वी अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है। इसमें जिंजीबार, पेम्बा और माफिया द्वीप शामिल हैं। इसके उत्तर में युगांडा और केन्या, पूर्व में हिंद महासागर, दक्षिण और दक्षिण पश्चिम में मोजाम्बिक, मलावी और जाम्बिया हैं तथा पश्चिम में बुरुंडी और रवांडा हैं। तंजानिया की सीमाएं उत्तर में विक्टोरिया झील, जो कि दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, पश्चिम में टांगनिका झील, जो कि दुनिया की दूसरी सबसे गहरी झील है, और दक्षिण पश्चिम में न्यासा झील से लगती है, जिसे मलावी झील भी कहा जाता है। तंजानिया का सबसे ऊंचा पर्वत है किलिमंजारो। यह अफ्रीका के दो हिमनद से युक्त पर्वतों में से एक है। इसकी प्रमुख नदियां हैं रुफिजी और रुवुमा। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपनों का और अपना विशेष ध्यान रखें। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके साथ ही vision IAS की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, thank you for listening.